तो बेरकुल आप देख सकते हैं किस तरीके से वाइक स्मेट जो है युवक स्मेट नहर में घिर जाता है और आप देख सकते हैं बाइक को बाहर निकालने का प्रयास जरूर किया जा रहा है करणाल से यह बड़ी खبر है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपनी बाईक के समेख जो है नहर में गिर जाता वर आप देख सकते हैं गोता खुरू को टीम मोपे पर पहुंची हुई है औरह आप आप देख सकते हैं अब इस बाइक को नहर से बाहर जुरूर निकाला जा रहा है और आप देख सकते हैं गड़ बोडी का पता नहीं चला लेकिन बाइक को आप देख सकते हैं गोता खुरू की टीम मोके पर पहुंचकर बाहर जुरूर निकालती हुई नजर आ रही है करनाल की तस्वीरें हैं यहां पर आप देख सकते हैं एक यूवक जो है वो अपनी बाइक समेट जो है वो नहर में गिर जाता और आप देख सकते हैं अब गोता खोर्यू की जो टीम है वो रसी के सहारे इस बाइक को बाहर निकालने का जो प्रयास है वो जरूर कर रही है आप देख सक पर आप ज़िस्कते हैं पॉके साथ जो आ है उनान नहर में से अब गुज्टन गोतखरोन की टीम बहर निकालती हुए जूरूर नजर आ रहे हैं और आप देख सकते हैं अब कहीं नहर में बहुतिखोरू की टीम बाहर जरूर निकाल लिया है नमबर भी आपको बताएं के बाइक का लेकर पिलाल आप देख सकते हैं ये बाइक है जिसे पिलाल गोताखोरू को टीम ने बाहर जरूर निकाल लिया है काफी पर्यास यहां पर गोताखोरू को टीम को करना पड़ा इस बाइक को बाहर निकालने में नहर में बाइक के साथ जो है यूवक गिर जाता है एक बड़ा हादसा जो है करनाल में पश्मी न बता नहीं है कि वो कहां पर है लेकिन फिलाल गुताखोरों के टीम वोके पर पहुंची और कड़ी मुशक्कत के बाद रसी के जारे जी हां कड़ी मुशक्कत के बाद रसी के जारे इस बाइक को नहर से बाहर जुरूर निकाल लिया है बताया जाता है कि बाइक पर बैट कर य यूवक और उसके बाद कहीं न कहीं एक बड़ा हाथसा जरूर हो जाता है बाचित भी करने का प्रयास करेंगे गोताखोरों के टीम से लेकिन फिलाल आप देख सकते हैं इस बाइक को बाहर जरूर निकार लिए थी सर नमबर भी बताएंगे बाइक का आपको लें करन गोताख से बाचित में करेंगे करन गोताखोर से बन्दा मोट सहल समय गरिए तो मियाँ पर साम को 6,6 शाथ जिसी पहंचे थे उस बंदे को देखने के लिए तो यहां पर मुझूद नी था इसने देखा तो जो अच्छे थे वह कह रहाए थे बाई आमार को बंदा दिख रहा बंद पता चलेगा यहां करेंगा ता कि यहां पर बंदा बच सके यहां लग रहा है कि तेज रफ्तार या कोई दिंक्रूं की वज़ा से गर गया है यहां का नाम क्या है मेरा नाम मेरा सारी टीम अजी है कितने समेंसे हैं सर्च प्यान कर रे थे करनाल की तस्विरिया है जहां पर आप देख सकते हैं करनाल की तस्विरिया है जहां पर आप देख सकते हैं फिलाल नहर के अंदर से बाइक को जरूर निकाल लिया है औरने कि इस बाइक पर जो व्यक्ति सवार था उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है बहुत ही दुकत हादसा हर्याना के करनाल में जरूर हो जाता है बताया जाता है कि बाइक अपनी यूवक जो है अपनी बाइक पर बैठ कर जो है बाइक की रेस चेक कर रहा था और उसके बाद कहीं न कहीं यह हादसा हो जाता है करनाल के पश्मी यमना नहरी के तस्वीरे थी यह जहां पर एक यूवक जो अपनी बाइक के साथ नहर में गिर जाता और एक बड़ा हादसा जरूर हो जाता है अलगर लगतार गोता खोर करन की टीम मोके पर पहुँचकर सर्च बहां जरूर चला रही थी लेकिन बाइक को तो गोता खोर करन की टीम ने बाहर जरूर निकाल लिया है लेकिन यूवक का प्लाल अभी तक कोई अता पता नहीं है करनाल की तस्विर थी जहां पर एक मार फिर से एक बड़ा हादसा जरूर हो जाता है और एक यूवक अपनी बाइक के साथ जो है वो नहर में गिर जाता है सामने आप देख सकते हैं ये बाइक है इस बाइक को गोता कोर न नमर है वाइक को गोता कोर ने अपनी टीम के साथ मिलकर बाहर जरूर निकाल लिया है एक बड़ा हादसा जरूर हुआ है बड़ी घटना जरूर हुई है एक यूवक अपनी बाइक की रेश चेक कर रहा था कि उसकी बाइक की रेश बिल्कुल ठीक है या नहीं और जैसे ही वो बाइक की रेश देता है उसके बाद कहीं न कहीं वो बाइक के साथ जो अन्हर में गिर जाता है और लगातार गोताखोर करन की टीम मोके पर पूंच कर सर्ची ब्यांच ला रही थी भाई को निकाल लिया गया है लेकिन यूवक कहा करेने वाला है ये जानकारी नहीं मिली है यूवक की डेट बोडी भी मोके से नहीं ब्रामद हुए उसको भी दूढ़ने का प्रियास जो है गोताखोरू की टीम की और से जुरूर किये जाएगा हमारी आसमी से पिल रहेगी नहर के किनारे आप इस तरह से अपनी बाई की रेश चेक न करें क्योंकि बड़ा हाथचा हो सकता है और एक बार फिर चाप देख सकते हैं किस तरीके से करनाल में एक बड़ा हाथचा जुरूर हो जाता है